ए बड़ी कैसा है, कैसा चल रहा है सब कुछ? अरे यार बस सब ठीक है, चल रहा है यार। अबे ऐसा क्या हो गया आज हमारे जवान के चेहरे की हवाइयां उड़ी हुई है, क्या हो गया? अबे यार और क्या होगा, अपनी जिंदगी का तो एक ही रावण है, उसने ही जान ले रखी है। ये रावण मेरी जिंदगी से निकल जाए ना तो मेरी जिंदगी ना इतनी सुकून भरी हो जाएगी कि पूछ मत भाई। <laughs> अबे किसकी बात कर रहा है, ये कलयुग में कौन रावण आ गया, किसकी बात कर रहा है? और कौन भाई, वही मेरा बॉस त्रिवेदी। अरे जान ले रखी है यार, सुबह से परेशान हूँ, कैसे इससे पीछा छुड़ाऊं। ये जब तक यहाँ से नहीं जाएगा ना मेरी जान खाए रखेगा। या तो मैं यहाँ से चला जाऊंगा या ये यहाँ से चला जाए, तभी जिंदगी में सुकून आ सकता है। अरे ऐसा भी क्या कर दिया उसने? अरे भाई पूछ मत तू मुझसे, जिस दिन से आया हूं ना इसने नाक में दम कर रखा है। मैं उसे फूटी आंख नहीं खाता, परेशान कर रखा है जब से। जिस दिन से यहाँ इस ऑफिस में कदम रखा है ना मैंने, उस दिन से ये नालायक मुझे पसंद नहीं करता, परेशान करता रहता है जब देखो तब। इसका बस चले ना तो ये आज मुझे धक्के मार के बाहर निकाले। वो तो मैं ही हूं जो बस ऐसे एनवायरनमेंट में रह रहा हूँ। क्या करें यार, बहुत सारे लोन्स हैं, ई एम आईज हैं, रहना ही पड़ेगा ना। अरे भाई समझ नहीं आता ये मुझसे इतनी नफरत क्यों करता है। और क्या इसे मूंगफली छील छील के खिलाते हैं, ये मुझसे इतनी नफरत क्यों करता है? पहले दिन से जब से आया हूं कोई बात नहीं हुई है, फिर भी ये मुझसे इतनी नफरत करता है कि पूछना। अच्छा ऐसा क्या हुआ यार, कई लोग तो कहते थे ठीक है बंदा। अरे काहे का ठीक, सुबह नौ बजे आ जाता है ऑफिस में और रात को दस बजे तक बैठा रहता है यहीं हमारे सर पे। मुझे तो लगता है इसकी बीवी से भी नहीं बनती इसकी, डाइवोर्स हो जाएगा थोड़े दिन में इस तरह से चलता रहा तो। समझ नहीं आता इसके घर वाले भी कैसे झेलते हैं इसे, सारा दिन बस परेशान करता रहता है। अच्छा शांत हो जा, पूरी बात बता, पूरी बात बता, क्या हुआ, हुआ क्या है ऐसा? अरे यार सुबह से देख रहा हूँ, दस मिनट लेट आया था बस ऑफिस, सामने ही ना यूं यूं कॉफी पीता हुआ दिख गया, बस मैं समझ गया था यहीं दिन खराब हो गया। यूं पी रहा था कॉफी और मुझे यूं घूर रहा है जैसे अभी खा जाएगा। मैं भी अपना चुपचाप बैग लिए यूं नीचे गर्दन करके चला गया, देखा ही नहीं मैंने उसकी तरफ। और और बताऊं भाई, लंच करने गया था, वहां पर आने में बस दो तीन मिनट की देर हुई होगी। मुझे क्या पता था लंच से आते ही सीधा मीटिंग रूम में जाना पड़ेगा। वहां देखा सारी टीम पहुंची हुई है, दो मिनट लेट हुआ था बस। मैं मीटिंग रूम में एंटर किया और मैं गेट से लेके अपनी सीट तक जा रहा हूं और यूं देखता हुआ जा रहा है, पूरे टाइम यूं देखता रहा मुझे जब तक मैं अपनी सीट पे नहीं बैठ गया, यूं घूरता है। और फिर कोई क्वेश्चन पूछता है मीटिंग के बीच में, मैं कुछ जवाब दे दिया, फिर भी यूं गर्दन हिला रहा है। अबे कुछ बोल ले मुंह से, समझ में आ जाए कि क्या तुझे अच्छा लग रहा है नहीं लग रहा है, ना कुछ बोल के दे रहा है ना कुछ और। मुझसे तो ना नफरत करता है एकदम, ऐसा चाहता है कि मैं आज ही छोड़ के चला जाऊं इस कंपनी को। पता नहीं मैंने इसका क्या खा रखा है। अच्छा और क्या हुआ, क्या कहा उसने? अरे और क्या होना था, और क्या सुनना चाहता है भाई, कसर रह गई है क्या कुछ? इतना सा हो गया ये कम था क्या जो तू और चाहता है मेरे साथ और बुरा हो जाए? अरे नहीं यार दोस्त, मैं ये नहीं चाह रहा कि तेरा बुरा हो, बस मैं तो ये जानना चाह रहा था कि ऐसा क्या हुआ जो तुझे ये लग रहा है कि तुझसे नफरत करता है, तुझे चाहता है कि यहाँ से निकल जाए, ऐसा क्या कर दिया उसने? अरे और क्या करेगा, मुझे उसकी आंखों से ही पता चल जाता है वो क्या सोच रहा है, क्या खिचड़ी पक रही है उसके माइंड में, मुझे सब पता चल जाता है। जैसे वो यूं घूर रहा था ना, मुझे उसमें ही आइडिया हो गया था भाई आज कुछ ना कुछ कलेश होने वाला है। कोई सुबह सुबह देखा है कॉफी पीते हुए यूं घूरता हुआ जाएगा किसी को? तेरे भी मैनेजर होगा, तेरे भी लोग होंगे, वो कैसे करते हैं बिहेव? कोई मीटिंग में लेट आता है तो क्या यूं घूरते हुए उसको सीट पे छोड़ के आते हैं? इसी से भी पता चलता है कितना नेगेटिव आदमी है, मेरे लिए हमेशा नेगेटिव नेगेटिव ही सोचता रहता है। इसे ना मैं एक आंख नहीं सुहाता। ये तो भाई मैं थोड़ा काम ठीक कर रहा हूँ, अदरवाइज ये मुझे एक दिन ना टिकने दे। मैं भी क्या करूं, मेरा जो ई एम आई है, लोन्स है, उनके वजह से फंसा पड़ा हूं भाई, बच्चे की जान आफत में आई हुई है। अच्छा, क्या तू सिर्फ आंखें देखकर ही कह रहा है? उसने कुछ कहा नहीं तुझे? कि जो तू मुझे हर रोज कहानियां सुनाता है उसमें कुछ ऐसा एविडेंस है जिसमें उसने बोल के कहा तुझे कि मैं तुझे निकाल दूंगा, मैं तुझसे नफरत करता हूं, या कुछ और बुरा भला कहा हो? कुछ ऐसा है या तू हमेशा आंख देखकर ही बस सोच रहा है? यार भाई ये बाल यूं ही सफेद नहीं हुए हैं, आंख देख के ही पढ़ लेता हूं मैं, बंदे को समझ लेता हूं एक झलक में, उसे कहने की जरूरत कहाँ है, सब कुछ तो बॉडी लैंग्वेज कह दे रही है उसकी। अब मैं क्या वेट करूंगा क्या वो जब कहेगा मुझे आखिरी दिन कह देगा कि बस तुझे निकाल दिया गया इस कंपनी से, तब तक का वेट करूं क्या? ओ वेट वेट वेट, मतलब तुझे आज तक कुछ कहा नहीं है उसने, बस तू सिर्फ आंखें पढ़ पढ़ के ये सब सोच रहा है। ओ भाई जरा रुक जा, ठंडा हो जा। आज मैं तुझे एक बात समझाता हूं। देख, ये जो हमारा माइंड है ना, ये बहुत विचित्र है, बहुत अलग तरीके से बिहेव करता है और हमारे अंदर कई सारे डिस्टॉर्शंस आ जाते हैं। उनमें से एक डिस्टॉर्शन है माइंड रीडिंग का। मतलब हम दूसरे का माइंड रीड करने लगते हैं। कुछ घटना होने से पहले ही हमें लगता है कि मैं उसका दिमाग पढ़ सकता हूं, वो क्या सोच रहा है, वो क्या करने वाला है, मुझे सब पता लग जाता है। कुछ नहीं पता लगता हमें, बस ये तेरा माइंड है जो डिस्टॉर्शन को पाल रहा है। ये दूसरी चीज को, उसकी बॉडी लैंग्वेज को, उसकी आंखों को, उसको पढ़ के बस ये लगता है कि जो ये सोच रहा है वही सही है। यही माइंड रीडिंग का डिस्टॉर्शन है कि हमें पता नहीं लगता कि हम क्या कर रहे हैं, हम बस दूसरे को जज करने में लगे रहते हैं कि मैं जानता हूं वो क्या सोच रहा होगा। कभी तेरे बॉस ने तुझे कहा कि भाई मैं तुझसे नफरत करता हूं, या तेरा काम अच्छा नहीं है, या तू यहां से चला जा, कुछ ऐसा जो कि लिंक करे कि भाई वो तुझसे नफरत करता है या वो नहीं तुझे पसंद करता, कुछ है ऐसा? नहीं यार, ऐसा तो कुछ भी नहीं है, मैं तो सिर्फ उसकी आंखें देखता हूं या वो कैसे मुझे देख रहा है वही देखकर बता रहा हूं, कहा तो उसने कुछ भी नहीं। तो सुन मेरे भाई, ये माइंड के डिस्टॉर्शंस हैं, तेरा एक सोचने का ना तरीका बन गया है, ये कोई हकीकत नहीं है, तू सिर्फ अपने ख्याली पुलाव बना रहा है। हमारे पास ये कैपेबिलिटी नहीं है कि हम दूसरे का माइंड रीड कर सकें। वो कोई ऐसे एक्सपर्ट्स, कोई जिसने कोई बहुत अच्छा कोर्स किया हुआ हो, वो ही थोड़ा बहुत कुछ पढ़ सकते हैं। ऐसे ये नहीं कि आम आदमी पढ़ लेगा कि दूसरा बंदा क्या सोच रहा है, क्या करने की कोशिश कर रहा है, वो कुछ नहीं जान सकते हम। और अगर तुझे यूं ही लग रहा है तू एक्सपर्ट नहीं है माइंड रीडिंग में, और तुझे यूं ही लग रहा है कि मैं उसका माइंड रीड कर सकता हूं, वो जैसे यूं आंखें दिखा रहा है या बस यूं देख रहा है, उससे ही मुझे पता लग जाता है कि वो क्या करने वाला है या क्या उसके दिमाग में चल रहा है, तुझे कुछ नहीं पता चलता। ये सिर्फ तेरा डिस्टॉर्शन है जो चल रहा है और वो ही तुझे खराब कर रहा है। जितनी नेगेटिविटी तू पाल रहा है अपने अंदर, वो उसकी वजह से नहीं है, ये तेरे अपनी वजह से है। इससे क्या होगा, तू अपने अंदर नफरत पालता रहेगा और उस बंदे से दूर होता चला जाएगा। ये तो तेरा बॉस है, किसी और रिलेशनशिप में भी हो सकता है, और यहां अपने बॉस से दूर जाएगा, प्रोफेशनली अपना ही नुकसान करेगा। समझ इस बात को। अगर तेरे पास कोई एविडेंस नहीं है कि उसने तेरे को डायरेक्टली कुछ कहा या तुझे कहीं और से पता चला हो कि तेरे बारे में किसी और को कुछ कह रहा था, तो ही तू रिएक्ट कर, ऐसे मत चिल्ला। ये हमारे माइंड के डिस्टॉर्शंस होते हैं और माइंड रीडिंग एक बहुत ही ज्यादा फैला हुआ एक डिस्टॉर्शन है जो बहुत सारे लोगों में पाया जाता है। तो इससे तू बच, अपने आप को जरा चेक कर कि क्या मैं माइंड रीडिंग ही कर रहा हूं, और फिर देख उस पर काम कर। अपनी जो एनालिसिस ये माइंड में चलती है कि मैं उसकी आंख देखकर ही मुझे पता लग जाता है, उस चीज को बंद कर और सिचुएशन के अकॉर्डिंगली सोच कि भाई मैं लेट आया था, बंदा सामने खड़ा हुआ दिख गया तो बस देख रहा है वो, उसने तुझे कुछ कहा नहीं ना। मीटिंग में अगर तू लेट पहुंचा है और वो तू एंट्री कर रहा है और वो तुझे गेट से और देखता हुआ चला गया, तो शायद नॉर्मली देख रहा होगा, ये उसकी आदत होगी बस। जरूरी नहीं है वो तेरे बारे में वहां बुरा सोच रहा है, तेरे बारे में कुछ नेगेटिव सोच रहा है। निकल इस डिस्टॉर्शन से, क्योंकि ये सिर्फ यही जरूरी नहीं है चलेगा, आपकी फैमिली में, आपके और रिलेशनशिप्स में उनको भी स्पॉइल करेगा। तुम्हें लगता होगा कि कोई माइंड रीड कर लेता हूं मैं दूसरे का, कभी फैमिली मेंबर्स का करोगे, कोई बच्चों का करोगे, लेकिन हर वक्त ये गलत होगा, क्योंकि कोई अपने अंदर क्या सोच रहा है, क्या एनालिसिस कर रहा है आपको नहीं पता। ये आपकी अपनी एनालिसिस है, उसकी अपनी है, ये आपकी अपनी सोच है, उसकी अपनी है। ये मत सोचो मुझे बस पता लग गया। You are not an expert, you are not a god.